सावित्री कब है, वट सावित्री में की पूजा कैसे करते हैं, जी हाँ, वट जरूर टिके, इससे क्या फ़ायदा है ये भी मैं बताऊंगी।
जोड़ा मांग और
सीधा ज़रूर दान दे और सुहाग की जो चीज़ होती है वो ज़रूर दान करें इस दिन। और पैर का जो बिछिया होता है वो ज़रूर। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस ज़रूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। आज की वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, वट सावित्री कब है, वट सावित्री में की पूजा कैसे करते हैं। जी हाँ, वट सावित्री में पांच सुहागन, सात सुहागन, जितनी भी सुहागन हो उनको जोड़ा मांग क्यों टिकना चाहिए। जी हाँ, आप पूजा करते हैं तो जोड़ा मांग जरूर टिके, इससे क्या फ़ायदा है ये भी मैं बताऊंगी। और जी हाँ, सीधा जरूर दान दे और सुहाग की जो चीज़ होती है वो ज़रूर दान करें इस दिन। और पैर का जो बिछिया होता है वो ज़रूर खरीदे। कोई भी अगर आप वट सावित्री करते हैं तो वट सावित्री में खरीदे, तीज करते हैं तो तीज में खरीदे, करवा चौथ करते हैं तो करवा चौथ में खरीदे। तो ये सारी बातें आज के वीडियो में आप लोग को बताने वाली हूँ। तो आइए, वट सावित्री जो है वो 2023 में, जी हाँ, ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को, जी हाँ, ये व्रत रखा जाता है, सारे लोग करते हैं। और जैसे कि मैं अपनी बात करूँ तो मैं भी अमावस्या को ही करती हूँ और बहुत लोग जो है वो पूर्णिमा को करते हैं। जी हाँ, तो पूर्णिमा को जो है वो 3जून को है, 3जून को वो लोग करेंगे जो पूर्णिमा को करते हैं, और जो अमावस्या को करेंगे 19 मई 2023 को करेंगे। तो ये तो date था जो कि मैं आप लोग को बताई। और उसके बाद अब मैं बताने वाली हूँ, जी हाँ, कि कैसे किया जाता है। तो कोई भी पूजा की शुरुआत है वो नहा खाए से किया जाता है। जी हाँ, नहा खाए एक दिन पहले बाल धोया जाता है, पूरी तरह से अपने आप को स्वच्छ करें, नेल काटे। और जी हाँ, उस दिन लहसुन प्याज का यूज़ ना करें और अरवा खाना खाया जाता है, सेंधा नमक का यूज़ किया जाता है। तो ये सारी चीज़ एक दिन पहले ही कर ले। और उसके बाद नहा खाए के बाद लोग मार्केट करने जाते हैं। तो इस दिन जी हाँ, बान बांस का बैना खरीदा जाता है। बहुत लोग मार्केट में जो है वो प्लास्टिक का खरीदते हैं, तो प्लास्टिक का ना खरीदे, बांस का ही खरीदे। और पूजा का जो सामग्री है उसमें आप मिट्टी का घड़ा ले ले, ढकनी ले ले, मिट्टी का दीपक ले ले और चना ले ले। जी हाँ, चना। और सीजन में जो फल, आम, लीची, ये सब फल मिलता है तो ये ले ले। उसके बाद परिक्रमा करने के लिए जो होता है कच्चा धागा वो ले ले। और बहुत लोग वस्त्र चढ़ाते हैं, जैसे कि मैं वस्त्र चढ़ाती हूँ बट वृक्ष में, और वो मैं खुद पहनती हूँ और अपने जो है हस्बैंड उनको मैं देती हूँ। ये वो चढ़ाया हुआ दोनों आदमी यूज़ करते हैं। बहुत लोग जो है वो बैना पे पैसा रखते हैं और वो अपने मदर इन लॉ को देते हैं, तो इस तरह का भी करें। और सामग्री में जो है वो आप, मैं जो हूँ, मैं अपनी बात करूँ तो मैं गौरी गणेश बना, गौरी बनाती हूँ हल्दी का और जाके वहाँ पे बट वृक्ष के पास पूजा करती हूँ। और पूजा के सामग्री में फूल ले, कुमकुम ले, चंदन, रोली, दही, घी, अक्षत और पुष्प और श्रृंगार का सामान वो मार्केट से ले ले, जी हाँ, दान देने के लिए। और घर से सारे पूजा का सामग्री तैयार करके पूरी तरह से, जी हाँ, वट सावित्री के दिन अपने आप को पूरी तरह से एक दुल्हन के रूप में अपने आप को देखें, सोलह श्रृंगार करें और उसके बाद बरगद के वट वृक्ष के पास जाए, जी हाँ, वहाँ पे पूजा करें। तो मैं अब कैसे पूजा करती हूँ, वट वृक्ष का जो पत्ता होता है उसको मैं धो के, और सब लोग वैसे ही करते हैं हमारे यहाँ, तो धो के रखती हूँ, उस पर अहिपन लगाती हूँ और फिर प्रसाद चढ़ाती हूँ, जो भी सीजन का फल होता है वो चढ़ाती हूँ। फिर जो बट वृक्ष में सिंदूर टीका जाता है वो करती हूँ और जो कलश ले जाती हूँ, जी हाँ, उसमें मीठा रखती हूँ, गंगा जल रखती हूँ, जल रखती हूँ, दोनों मिला के देती हूँ, अक्षत डालती हूँ और उसके बाद उसके ऊपर से ढकनी से ढक के चावल डाल के और उसके ऊपर दीपक रखती हूँ। दीपक रखने के बाद है तो मैं एक श्रृंगार सारे लोग करते हैं, तो वो बट वृक्ष का पत्ता जो होता है वो अपने सर में लगाते हैं। उस दिन देखे होंगे सारे लेडी जो वट सावित्री करती हैं वो लगाती हैं।
पूजा के बाद पांच स्त्री को जी हाँ जोड़ा मांग टीका जाता है। जितनी भी आप स्त्री को जोड़ा मांग टिकती हैं वो भी टिकती हैं आपको। इससे क्या होता है, आशीर्वाद मिलते हैं और आपके पति की जो आयु होती है वो लंबी होती है। और इसमें जोड़ा मांग टिकने के बाद जी हाँ खोइछा भी दिया जाता है। और आप लोग देख सकते हो पिक में मैं आपको दिखा।
मैं भी लगाती हूँ। उसके बाद परिक्रमा किया जाता है, तो बहुत लोग पाँच बार करते हैं, सात बार करते हैं। तो कच्चा धागा से जो फेरी लगाया जाता है वो सात बार, पाँच बार किया जाता है। उसके बाद बहुत लोग 108 बार, जी हाँ, मूंगफली के दाने लेके और मक मकुंदाना होता है वो लेके 108 बार चक्कर लगाते हैं। तो 108 बार चक्कर लगाने के बाद, जी हाँ, वही परिक्रमा करने के बाद बैना, जो बांस का बैना होता है वो जो है बट वृक्ष को होका जाता है। जी हाँ, होकने के बाद दबाया जाता है। जैसे आप पति की सेवा करते हो सेम उसी तरह से बट वृक्ष की भी सेवा किया जाता है और उसके बाद दबाया जाता है, फिर गला मिला जाता है बट वृक्ष से। और उसके बाद जब मैं घर आती हूँ, जी हाँ, पंडित जी से कहानी सुनने के बाद न उनको दक्षिणा देने के बाद, प्रणाम करने के बाद घर आती हूँ, तो जी हाँ, बर की पूजा करने के बाद अपने बर यानी कि पति की पूजा की जाती है। तो पति की पूजा के लिए सबसे पहले उनका चरण धोया जाता है, जी हाँ, पति का पैर धोया जाता है, पैर पोछा जाता है। उसके बाद दीप, जी हाँ, आरती दिखा, चंदन किया जाता है, फिर आरती दिखाया जाता है और उनका स्पेशली प्रसाद रहता है, प्रसाद दिया जाता है। और पंखा, जी हाँ, बांस का जो बैना जो बट वृक्ष को होकते हैं उस बैना से पति को होका जाता है। उसके बाद जो पति होते हैं, जी हाँ, उपहार स्वरूप कुछ ना कुछ देते हैं।
तो वो मुझे भी मिलता है। पिछले बार गोल्ड का रिंग मिला था जो कि मैं अभी पहनी हुई हूँ, वेयर की हुई हूँ, और इस साल पता नहीं क्या मिलेगा, कुछ ना कुछ तो ज़रूर मिलेगा, नहीं तो ऐसा कुछ नहीं, हर दो साल से मैं करती हूँ तो ऐसे ही कुछ ना कुछ ज़रूर मिल जाता है। तो इस तरह से करती हूँ। और शाम के टाइम में, जी हाँ, शाम के टाइम में मैं जाती हूँ तो वहाँ पे दीप जलाती हूँ, अपने दोनों आदमी मिल के जाके दीप जला के तब आती हूँ। उसके बाद फलाहार करती हूँ। बहुत लोग पूजा करने के बाद खाना खा लेते हैं, बट मैंने मैं फलाहार करके ही रहती हूँ उस दिन। और बहुत लोग जो हैं नया उठाने वाले जो हैं, जी हाँ, इस साल बहुत लोग अगर आप सोच रहे हैं कि मैं वट सावित्री का पूजा स्टार्ट करूँ तो उन लोगों को मैं कहूँगी कि इस साल दो मास लगने वाला है। जी हाँ, दो मास होने वाला है, तो दो मास में कहते हैं कि कोई भी नया पर्व स्टार्ट नहीं किया जाता है, तो आप लोग प्लीज़ ये गलती ना करें। जी हाँ, इस साल नहीं कर, इस साल बिल्कुल ना करें, अगले साल से कोई भी पूजा स्टार्ट करें। वट सावित्री करना है, तीज करना है या करवा चौथ करना है, तो आप लोग उस टाइम, जी हाँ, 2024 में स्टार्ट करें, 23 में बिल्कुल कोई भी नया पर्व ना करें। अगर आप लोगों को हमारा ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.